Hello and welcome to the commerce at home. आज हम पढ़ने वाले हैं बिजनेस का एक और चैप्टर। हम लोग नियर अबाउट <clears throat> थर्टीन से फोर्टीन चैप्टर तक पढ़ चुके हैं, थर्टीन या फोर्टीन चैप्टर्स तक पढ़ चुके हैं। लास्ट जो चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा वो था मैनेजर। क्या चैप्टर का नाम था? मैनेजर। अब हम पढ़ने वाले हैं बिजनेस ऑफिस। पर मैं सोच रहा हूँ बिजनेस ऑफिस को ना बनाया जाए, पहले पहले बनाया जाए record of inward and outward correspondence. अच्छा सर, ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्यों ये चैप्टर बीच में स्किप कर रहे हैं? मुझे जहाँ तक उम्मीद है ये आपके सिलेबस से हटा दिया गया। मैं एक बार चेक कर लूँगा बेटा, अभी मैं क्लियर नहीं हूँ इसके बारे में। अगर होगा तो मैं इसके बाद बना दूंगा बिजनेस ऑफिस, ठीक है। तो अभी पहले रिकॉर्ड ऑफ इनवर्ड करस्पॉन्डेंस आज के वीडियो में पढ़ेंगे। कल के वीडियो में हम लोग जो पढ़ेंगे वो होगा आउटवर्ड करस्पॉन्डेंस, ठीक है। हिंदी में बोलते हैं इसको कार्यालय में आने जाने वाले पत्रों का लेखा। ये चैप्टर का पूरा नाम है record of inward and outward correspondence. देखिए, बिजनेस में दिन भर में कई सारे लेटर्स आते हैं। letter क्या होते हैं सर? <clears throat> अभी होम ट्रेड में आपने पढ़ा था सर, letter ऑफ इंक्वायरी, पूछताछ पत्र, letter ऑफ इंक्वायरी और ऑर्डर letter, ऐसे कर करके बहुत सारे letter आपने पढ़े थे, ठीक। ये सारे लेटर्स क्यों पढ़े थे बेटा? वो इसलिए पढ़े थे कि ये सब letter बिजनेस में काम आते हैं, ये सब लेटर्स बिजनेस में यूज होते हैं, इसीलिए सब letter के बारे में हमने पढ़ा था। देखो, जब एक बिजनेस की ऑफिस होती है, छोटी बिजनेस में तो ऑफिस नहीं होता, एक दुकान होती है, दुकान में सारा काम किया जाता है। बट बड़े-बड़े बिजनेसमैन में, बिजनेसेस में जो ऑफिसेज होती हैं उसमें अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं बेटा। एक होता है इंक्वायरी डिपार्टमेंट, एक होता है कैश डिपार्टमेंट, एक होता है परचेज डिपार्टमेंट, एक होता है सेल डिपार्टमेंट, और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है तो मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट। अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते हैं।
हिंदी में जिसको विभाग बोलते हैं, ठीक है, अलग-अलग विभाग होते हैं, जहां का जैसा काम हो। प्रोडक्शन वाला प्रोडक्शन के बारे में बताता है, सेल वाला सेल के बारे में बताता है, परचेज वाला परचेज के बारे में, कैश वाला कैश के बारे में, ठीक है। इसी तरह एक डिपार्टमेंट होता है, एक डिपार्टमेंट होता है बिजनेस में करस्पॉन्डेंस डिपार्टमेंट, प्रपत्र विभाग या पत्राचार विभाग, हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रपत्र विभाग या पत्राचार विभाग। इसी डिपार्टमेंट के बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। अब इस डिपार्टमेंट में क्या होता है, सारे पेपर्स, सारे पेपर वर्क जो होते हैं बेटा वो आते हैं सबसे पहले इसी में, खास करके लेटर्स। यहाँ करस्पॉन्डेंस का आप सीधा मतलब यही लेके चलेंगे कि लेटर्स, पत्र, ठीक है। लेटर्स जो आते जाते रहते हैं बेटा बिजनेस में, वो कहाँ आते हैं सबसे पहले? जब ऑफिस में आते हैं तो सबसे पहले आते हैं करस्पॉन्डेंस डिपार्टमेंट। उनका एक अलग डिपार्टमेंट होता है। जब भी आता है letter या जाता है तो कहाँ से आता जाता है, उसके लिए एक विभाग बना दिया जाता है ऑफिस में, जिसका नाम दिया गया है करस्पॉन्डेंस डिपार्टमेंट। अब इसी में, इसी, इसी करस्पॉन्डेंस <clears throat> department में जो letter आते हैं उनके दो पार्ट, दो में बाइफर्केशन किया जा सकता है, क्लासिफिकेशन किया जा सकता है। यह letter दो तरह के हो सकते हैं, एक बिजनेस में आने वाले पत्र इनवर्ड letter, एक जाने वाले पत्र आउटवर्ड letter. जो बिजनेस में आते हैं वो इनवर्ड, जो बिजनेस से बाहर जाते हैं वो आउटवर्ड। एग्जाम्पल, एक एक छोटा छोटा एग्जाम्पल दे देता हूं। क्या एग्जाम्पल है? एग्जाम्पल है बेटा, मान लो हमारे पास बिजनेस में कौन से letter आ सकते हैं। कोई पूछताछ कर रहा होगा, जानकारी ले रहा होगा, तो इंक्वायरी letter आ सकता है, है ना। और, और या हमने किसी से कुछ बोला होगा, उसका रिप्लाई आ रहा होगा, उसका रिप्लाई आ रहा होगा, तो रिप्लाई भी आ सकता है। हम किसी को <clears throat> किसी से इंक्वायरी किए हैं तो इंक्वायरी का जवाब भी आ सकता है, इंक्वायरी का जवाब भी आ सकता है, कोटेशन वगैरह। आने वाले पत्र, हम इंक्वायरी हमसे कोई कर रहा है, हमसे कोई इंक्वायरी कर रहा है तो भैया वो letter भेजेगा और हमसे कुछ पूछेगा, हमसे कुछ पूछेगा। या हम किसी को इंक्वायरी letter भेजे थे, आउटवर्ड में हमने किसी को भेजा था, उसका रिप्लाई आ रहा है कोटेशन के रूप में, निरख पत्र के रूप में, ठीक है। तो ये भी जो भी letter बिजनेस में आते हैं उसको रिसीव सॉरी इनवर्ड करस्पॉन्डेंस बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इनवर्ड करस्पॉन्डेंस। इसको हिंदी में आगम पत्र भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आगम पत्र। बिजनेस में आने वाले letter आगम letter, आगम पत्र कहे जाते हैं, इनवर्ड करस्पॉन्डेंस, ठीक है, या इनकमिंग letter, इनकमिंग letter बोल सकते हैं। तो जो भी letter अगर बिजनेस में आ रहे हैं, बिजनेस में आ रहे हैं, ऑफिस में आ रहे हैं, तो उसको बोला जाएगा इनकमिंग letter या इनवर्ड letter, इनवर्ड करस्पॉन्डेंस, ठीक है। अब आपको, मुझे उम्मीद है मतलब समझ में आ गया होगा, जो बिजनेस में आते हैं वो इनवर्ड करस्पॉन्डेंस, ठीक है। देखिए इसका प्रोसीजर क्या होता है सर, हमारे बुक में जो हमारा सिलेबस है ट्वेल्थ का, उसमें हमको बस इतना ही जानना है बेटा कि क्या प्रोसीजर है। प्रोसीजर क्या है सर, कैसे एक letter आता है तो क्या-क्या किया जाता है उसके साथ, ठीक है, कैसे उसका लेखा किया जाता है। सबसे पहले, सबसे पहले जब हमारी ऑफिस के बाहर, जब हमारी ऑफिस के बाहर कोई letter लेके आता है, कोई letter लेके आता है, तो हम उसको सबसे पहली बात रिसीव करते हैं। क्या करते हैं? रिसीविंग ऑफ letter. हम सबसे पहले letter को रिसीव करते हैं। अब बताइए, जब रिसीव करते हैं तो रिसीव तीन चार तरह से हो सकता है। कौन कौन तरीका है सर रिसीव होने का? रिसीव होने का चार तरीका है बेटा। सबसे पहला, सबसे पहला प्यून के द्वारा। कोई दूसरे बिजनेस का चपरासी था, वो हमारे बिजनेस में लेकर आ गया, हमारे बिजनेस में लेकर आया। दूसरा पोस्टमैन के द्वारा, ठीक है, कोई डाकिया आया और डाक लेके आया, गाना चलता था ना, डाकिया डाक लाया, ठीक है, वो हमारे लिए letter लेके आया कोई। तीसरी बात, तीसरी बात पोस्ट बॉक्स सिस्टम के थ्रू। अब सर ये पोस्ट बॉक्स सिस्टम क्या होता है? देखिए हर letter, हर letter इतना साधारण भी नहीं होता कि कोई भी उसे पढ़ ले, कोई भी उसे पढ़ ले। बिजनेसमैन अपनी ऑफिस में बैठा हुआ है और वो चाहता है मेरा letter कोई ना पढ़ पाए, तो वो क्या करता है, पोस्ट ऑफिस में, पोस्ट ऑफिस में जाता है और वहाँ पे जाने के बाद एक बॉक्स हायर कर लेता है, रेंट पे ले लेता है। हायर करना मतलब भाड़े पे ले लेना, और उसका कुछ चार्ज जो होता है वो पोस्ट ऑफिस को चार्ज पे कर देता है और कहता है ये बॉक्स मेरे नाम से बना दीजिए, मेरे बिजनेस के नाम से। मान लीजिए इसके बिजनेस का था नाम एक्स वाई जेड लिमिटेड। अब जो भी एक्स वाई जेड लिमिटेड के नाम से letter आएंगे वो पोस्ट मास्टर साहब आप क्या करिएगा, इसी बॉक्स में डलवा दीजिएगा। मैं हर रोज़ शाम को यहाँ पे अपना प्यून भेज दूंगा या मैं खुद ही आ जाऊंगा, यहाँ से अपना सारा letter निकाल लूँगा और यहाँ से लेके चला जाऊंगा। ठीक है, तो ये बॉक्स, बॉक्स हायर कर लेना, ये बॉक्स सिस्टम बोला जाता है, पोस्ट बॉक्स सिस्टम। ठीक है, एक होता है post bag system. Post bag system क्या होता है सर ये पोस्ट बैग सिस्टम? मान लीजिए एक बिजनेसमैन है, वो सोचता है कि यहाँ चपरासी को भेजते हैं, जब letter लेने जाता है तो letter पढ़ लेता हो, तो हम ऐसा करते हैं पोस्ट ऑफिस वाले से बोलते हैं कि मेरा पोस्ट बैग सिस्टम कर दीजिए मेरे लेटर्स का, मुझे पोस्ट बैग की सर्विस चाहिए। मुझे क्या चाहिए? पोस्ट बैग की सर्विस चाहिए। तो पोस्ट ऑफिस वाला एक बैग देता है उसको, एक बैग देता है, उसमें, उसमें लॉकर लगा होता है, लॉक लगा होता है, लॉक लगा होता है। उस लॉक की एक चाबी, एक चाबी पोस्ट ऑफिस के पास, एक चाबी बिजनेसमैन के पास होती है। ये बिजनेसमैन जो है वो अपने चपरासी को भेजता है, अपने प्यून को भेजता है, वो बैग लेकर, बैग में ताला मारकर भेजता है। और यहाँ पर जब ये चपरासी यहाँ पर पहुँचता है, पहुँचने के बाद ये बैग किसको देता है? पोस्ट ऑफिस में देता है। तो जितने, जितने भी letter X Y Z limited के होंगे वो पोस्ट ऑफिस वाला क्या करेगा, अपनी, अपनी वाली चाबी से उस बैग को खोलेगा, उस बैग को खोलेगा, उस बैग को खोल के सारे लेटर्स उस बैग में डाल देगा और फिर लॉक करके इस प्यून को वो बैग दे देगा। और प्यून दौड़ता दौड़ता अपने मालिक के पास आएगा, प्यून दौड़ता दौड़ता फिर से वापस अपने मालिक के पास आएगा, इसको बैग देगा। अब बैग देने के लिए ये की उसके पास है ही, मालिक के पास, ये की से अपना बैग खोलेगा और <coughs> बैग में जितने भी लेटर्स हैं वो रिसीव कर लेगा अपना। ठीक है, इससे क्या हुआ, एक आदमी जो letter डाल दिया यहाँ पे, वो फिर कहाँ खुलेगा, सीधा बिजनेसमैन के पास खुलेगा। बीच में पूरी सीक्रेसी बनी रही, बीच में पूरी सेक्रेसी बनी रही। ये सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे अच्छा सिस्टम है बिजनेसमैन के लिए। बिजनेसमैन के लिए ये सबसे सेफ्टी सिस्टम है। पोस्ट ऑफिस के थ्रू काम करना हो अगर तो ठीक है, सारी कम्युनिकेशन पोस्ट ऑफिस के थ्रू करनी हो तो सबसे सेफ सिस्टम है पोस्ट बैग सिस्टम, ठीक है। सर हमको letter इन्हीं चार तरीकों से मिल पाता है। सर प्यून लेके आ जाए तो ठीक, पोस्टमैन लेके आ जाए, या post bag system, sorry post box system ले सकते हैं हम, या पोस्ट बैग सिस्टम ले सकते हैं। और पांचवा है सर इंटरनेट या मेल के थ्रू आ जाए, मेल हो या फैक्स हो या इंटरनेट हो, उस पर हमको कोई letter भेज सकता है, मेल कर सकता है, ईमेल आईडी जीमेल वाली है ना, फैक्स मशीन होती है, फैक्स कर देगा, डायरेक्ट आपको मिल जाएगा। इंटरनेट के थ्रू और बहुत से तरीके होते हैं letter भेजने के, ठीक है, सिर्फ जीमेल ही नहीं है और बहुत से हैं। तो ये चार पांच तरीके हैं जिससे हम letter रिसीव करते हैं। तो सबसे पहली बात, जब बिजनेस में एक letter आता है तो उस letter को सबसे पहले रिसीव किया जाता है, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट, रिसीव करने के बाद क्या होता है सर? सबसे पहली बात तो रिसीव हो गया, रिसीव होने के बाद, रिसीव होने के बाद सर ओपनिंग ऑफ letter, उस letter को खोला जाता है, उस letter को खोला जाता है, opening of letter. Opening of letter, देखिए ऐसे ही याद रखिएगा, ऐसे ही याद रख पाइएगा, ठीक है। याद रखने का सबसे आसान तरीका है, जितना कहानी याद रखेंगे उतनी बातें आपको याद रहेंगी। तो सबसे पहली बात है भैया रिसीव हो गया, अब उसको खोलेंगे। तो जब खोलेंगे तब पता चलेगा कि letter दो तरह के भी आ सकते हैं, या तो वो Businessletter होगा या तो वो पर्सनल letter होगा। एक बिजनेस में आने वाला भैया किसी का पर्सनल भी बात हो सकती है, है ना, एड्रेस वहीं का डाला हुआ है, एम्प्लॉय है कोई, तो वहां पे भी आ गया। अगर कोई पर्सनल letter आया है तो जिस पर्सन के लिए आया है वो उसका है, ठीक है। और अगर वो Businessletter आया है तो बिजनेस के लिए आया है। तो पर्सनल letter अगर आए तो क्या करना चाहिए, Businessletter आए तो क्या करना चाहिए। अगर पर्सनल letter आता है तो जिस आदमी के लिए आया है वो letter, ठीक उसी आदमी को ये ऑफिस वाला, ये करस्पॉन्डेंस डिपार्टमेंट वाला जो है वो सीधा उसी आदमी को भिजवा देता है, सीधा उसी आदमी को भिजवा देता है, ठीक। अगर ये कहानी तो हमें नहीं जाननी, लेकिन हमें पढ़ना है Businessletters के बारे में। तो Businessletter अगर आया तो हमें पता चलेगा कि किस डिपार्टमेंट के लिए आया है।
मान लो किसी आदमी ने, किसी आदमी ने हमको ऑर्डर दिया है कि हमें पचास पीस, पचास पीस चेयर्स की चाहिए, इस बारे में letter आया हुआ है, पचास, पचास चेयर्स चाहिए, ठीक है, ऑर्डर आया हुआ है। अब बताइए ये डिपार्टमेंट जो है करस्पॉन्डेंस डिपार्टमेंट है, वो किस डिपार्टमेंट को भेज देगा ये letter? बताइए। सेल डिपार्टमेंट को भेज देगा, क्योंकि माल की बिक्री कौन करता है? Sales department. तो तुरंत सेल्स डिपार्टमेंट की तरफ ये भिजवाने की कोशिश करेगा, पर भिजवाने से पहले, भिजवाने से पहले वो क्या कर लेगा, इन सारे चीजों की एंट्री कर लेगा, इन सारे चीजों की एंट्री कर लेगा। कहाँ एंट्री कर लेगा? एक बुक आती है letter receipt book, letter receipt book, जिसमें सारी डिटेल दी जाती है कि किस तारीख को आया letter, कहाँ से आया letter, किसके लिए आया letter, ऑर्डर letter है या नहीं, नंबर उसका क्या था letter का, सारी बातें उस बुक में लिख दी जाती है। एक रजिस्टर होता है, letter रिसिप्ट बुक बोलते हैं या letter रिसिप्ट रजिस्टर बोलते हैं, ठीक है। उस रजिस्टर में लिखने के बाद वो letter तुरंत ही सेल्स डिपार्टमेंट को भेज देगा कि भैया इस ऑर्डर को पूरा किया जाए, इस ऑर्डर को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। चलिए letter ओपन हो गया, रिसीव हुआ, फिर ओपन हुआ। ओपन होने के बाद उस पर स्टाम्प लगाया जाता है। सर ये स्टाम्प क्यों लगाया जाता है, मुहर क्यों लगाई जाती है? मुहर इसलिए लगाई जाती है बेटा, एक मुहर बनाई जाती है, फिक्स फॉर्म में होती है वो मुहर, और उसी मुहर में लिखा जाता है कौन कौन सी बातें लिखी होती हैं उस मुहर में। भैया कौन सा letter नंबर है ये, letter नंबर या सीरियल नंबर मान लीजिए, पांचवा नंबर का letter आया है, किस डेट को मिला है वो डेट, और टाइम कितना था, किस वक्त पे आया है letter, और शॉर्ट नोट किस काम के लिए आया है letter, भैया किस डिपार्टमेंट में भेजना है इस letter को, ठीक है। सारी चीज़ें एक मुहर में लिखी होती है, मुहर मार देता है, और वो मुहर लगने के बाद, वो मुहर लगने के बाद अब ये तैयारी की जाती है कि भैया इसका letter रिसिप्ट बुक में लेखा कर दिया जाए, ठीक है। स्टाम्प, ये तीसरा पॉइंट हो गया सर। और चौथा पॉइंट क्या है, एंट्री कर देना। चौथा पॉइंट है एंट्री कर दीजिए। एंट्री करने के बाद Sending letters to the related department, भैया उस विभाग को वो letter भेज दिया जाता है जिस विभाग के लिए letter आया। अगर पर्सनल आया था तो पर्सनल letter उसी पर्सन को भेज दिया जाता है जिस पर्सन के लिए आया था, और Businessletter आया है तो किसी डिपार्टमेंट के लिए आया होगा, उस डिपार्टमेंट को भेज दिया जाता है। ठीक है। अच्छा, भेजने के बाद, भेजने के बाद <clears throat> appropriate action, appropriate action, उस जो letter रिसीव हुआ है उस letter पे अप्रोप्रिएट एक्शन लिए जाते हैं। क्यों लिए जाते हैं भैया? मान लो कोई ऑर्डर आया है तो उस ऑर्डर की जल्दी से जल्दी पूर्ति होनी चाहिए, जल्दी पूर्ति हो जाए, जो काम है जल्दी से वो हो जाए, ठीक है, अप्रोप्रिएट एक्शन लिया जाता है। अच्छा, जब उस letter का जवाब चला जाता है, जब उस letter का जवाब चला जाता है, मान लीजिए ऑर्डर आया था, जो मैंने एग्जांपल लिया, ऑर्डर आया था, तो order letter, order acceptance letter भेज दिया जाता है। ऑर्डर एक्सेप्टेंस कि भैया देखो तुमने हमको ऑर्डर दिया था, तुमने हमको ऑर्डर दिया था, मान लो हमारी ये बिजनेस है, इसमें एक letter आया कहीं से ऑर्डर letter, हमने उसको क्या भेज दिया, order acceptance letter. Order acceptance letter क्यों भेज दिया कि भैया देखो तुमने जो ऑर्डर दिया था हमने एक्सेप्ट कर लिया है, तीन दिन के अंदर हम आपको माल भेज देंगे। तो वो एक्सेप्ट करने के लिए ऑर्डर एक्सेप्टेंस letter, जल्दी कार्रवाई हो गई इस पर, जल्दी कार्रवाई हो गई, ठीक है। अप्रोप्रिएट जो जरूरी है उतना एक्शन जरूर ले लिया जाए। फिर सातवां है, आखिरी पॉइंट जो है, filing of letter. Filing of letter, उस letter को वो आदमी अप्रोप्रिएट एक्शन लेने के बाद अपने पास फाइल में एक कॉपी बनाकर रख लेता है, या फिर उसी कॉपी को जो आया था उसी को अपने फाइल में रख लेता है। क्यों फाइल में रख लेता है? फाइल में इसलिए रख लेता है बेटा ताकि in future reference, for future reference. भैया कोई आदमी है, मान लो हमारा नया कस्टमर था, तो हम इससे आसानी से पूछताछ कर पाएँगे कि भैया देखो माल फिर से चाहिए क्या, ठीक है। तो ये फ्यूचर रेफरेंस के लिए ज़रूरी है। मान लो कोई दिक्कत होती है, कोई डिस्प्यूट आता है, मान लो हमने जो माल बेचा उसको दिया, उसने कहा देखो हम, हमने तो ये माल ऑर्डर ही नहीं किया था, तो हम उसको एक letter, इसी letter की कॉपी भेज देंगे कि भैया देखो आपने ये letter भेजा था, देखिए उसी में यही यही माल लिखा है, वही वही मैंने भेजा है, अब आपको इसको ये रिसीव करना पड़ेगा। एविडेंस के रूप में कार्य करता है।
जब हम पेपर सारे अपने पास रखे रहेंगे तो ये सबूत के तौर पर काम करेगा। मान लो वो आदमी ऑर्डर देने के बाद पलट गया कि हम नहीं खरीदने वाले, तो हम उसके ऊपर केस भी कर सकते हैं कि उसने ऑर्डर दिया था सर, इसीलिए मैंने माल भेजा। तो कोर्ट कहेगी बिल्कुल आप ठीक हैं, आप अब इसको माल खरीदना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये था कि भैया एक letter कैसे रिसीव होता है, रिसीव होने के बाद क्या-क्या होता है, ठीक है। ये सारे प्रोसीजर्स थे। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ज़रूर से ज़रूर से आप एक बार ज़रूर पढ़ लीजिए। अब इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप और आप ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा बेटा, बहुत ज़रूरी है, एक बार ज़रूर पढ़ लेना। मेरी वीडियोस देखा करिए तो सामने बुक भी रखा करिए, बुक रखने से क्या होगा, फिर जब दोबारा रिवाइज़ करेंगे मेरी वीडियो से तो आपको बड़ी आसानी होगी। और जितना मैं पढ़ाऊँ उसको एक बार ज़रूर घर पे 10 मिनट लगाकर एक बार रीडिंग लगा लिया करिए उतनी दूर का, ठीक है। Good luck. और मेरी वीडियोस पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए।